दोस्तों आज मैं आपको बताऊंगा whatsapp में online होते हुए भी offline कैसे दिखा सकते हो। जैसे कि मैं मेरे whatsapp में online हूँ और यहाँ पे मेरा जो whatsapp का लास्ट सीन है देख पा रहे हो, यहाँ पे ग्यारह बजकर ट्वेंटी मिनट दिखा रहा है और उसने मैसेज किया हेलो जान, जैसे मैं लिखता हूँ यहाँ पे इस फ़ोन से I love you, ये देखो ये मैसेज किया हेलो जान I love you, और ये मैसेज को मैं यहाँ से देख लेता हूँ और देख लेने के बाद यहाँ पे देखो उसने मैसेज किया हेलो जान I love you, मैं इसका जवाब देता हूँ लव you to, ये देखो लव you to जवाब दे दिया। और जैसे लव you to जवाब दिया ये मैसेज देख भी लिया, लेकिन यहाँ पे लास्ट सीन ग्यारह बजकर बीस मिनट दिखा रहा है, जो कि अभी टाइम हो रहा है ग्यारह बजकर इक्कीस मिनट, लेकिन यहाँ पे online नहीं दिखा रहा है। देखो यहाँ पे मैसेज ब्लू टिक भी हो गया और उसको online नहीं दिख रहा है। और यही नहीं है, अगर आप आपके whatsapp में online आते हो तो दूसरे को पता चल जाता है कि आप अभी भी online में हो। तो आज मैं यही मैं आपको बताऊंगा एक ऐसे ट्रिक जो आपको whatsapp में जाने का ज़रूरत नहीं है, बिना whatsapp पे जाके एक ऐसे whatsapp का सेटिंग करोगे तो सारा मैसेज यहाँ पे आएगा। जो कोई भी मैसेज करेगा आपको हाई हेलो, ये देखो मैसेज इस तरफ से यहाँ पे दिखेगा। यहाँ पे मेरी गर्लफ्रेंड ने मुझे मैसेज किया और यहाँ पे मैसेज आ चुके हैं। और यहाँ पे मैं चाहे जितना भी मैसेज करूँ उसके साथ रात दिन, जैसे मैं जितना भी मैसेज करूँ वो मैसेज यहाँ पे रिप्लाई आएगा और मेरा लास्ट सीन वही पुराना वाला लास्ट सीन दिखाएगा और मेरा offline दिखाएगा। तो ये सेटिंग मैंने कैसे किया मेरे whatsapp में, आपको यही बताऊंगा कि whatsapp में आप online होते हुए भी दूसरे को offline कैसे दिखा सकते हो।
तो दोस्तों जैसे कि शुरुआत में आपको मैंने दिखाया एक फोन से मैसेज किया दूसरे फोन पर, लेकिन मेरा whatsapp का जो लास्ट सीन है वो नहीं दिखा रहा है, मतलब लास्ट सीन online नहीं दिखा रहा है। तो आज मैं यही बताऊंगा कि आप whatsapp में online होते हुए भी दूसरे को कैसे offline दिखा सकते हो। तो बस इस video को ध्यान से देखना शुरू से लेकर लास्ट तक। तो दोस्तों आपको फिर से स्वागत करता हूं आपके ही चैनल Appsupdate में। दोस्तों मैं हूं आपका दोस्त आपका भाई आसिफ। तो बिना टाइम वेस्ट किए चलो देखते हैं, let's get started.
दोस्तों ये सेटिंग करने के लिए सबसे पहले आपको एक जो वीडियो देख पा रहे हो, एक, सबसे पहले वीडियो को लाइक कर देना है और चैनल को अगर अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया तो जल्दी से सब्सक्राइब करके इसके साथ जो बेल है ये ऑल बेल पे आपको दबा के रख देना है। और उसके नीचे जो कमेंट बॉक्स देख पा रहे हो यहाँ पे एक कमेंट कर देना है whatsapp offline best trick करके, ये एक कमेंट ज़रूर कर देना है, ओके। उसके बाद दोस्तों ये जो मैंने whatsapp में मैंने एक सेटिंग किया, जो भी सेटिंग मैंने किया मेरे whatsapp में जो कोई भी मैसेज करता है मैं बिना whatsapp में online जाए मैं whatsapp का मैसेज रिप्लाई कर सकता हूं और मेरा जो whatsapp का लास्ट सीन है सबको लास्ट सीन पुराना दिखाता है। तो ये करने के लिए आपके फ़ोन में एक ऐप को इंस्टॉल करना होगा। जो वीडियो देख पा रहे हो वीडियो के टाइटल में क्लिक करोगे तो डिस्क्रिप्शन में आपको इस ऐप का लिंक मिल जाएगा, ठीक है। यहाँ से इस ऐप को आप आपके फ़ोन में आसानी से इंस्टॉल कर पाओगे। जैसे ही इस ऐप को इंस्टॉल करोगे तो ये ऐप इस तरफ से ओपन होगा। उसके बाद this action में कंटेंट एड्स, उसके बाद इस तरफ से नेक्स्ट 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 आता है, आपको बस नेक्स्ट कर देना होगा। उसके बाद यहाँ पे दो परमिशन अलाउ करना होगा, पहला है ओवरले परमिशन, उसके बाद नोटिफिकेशन एक्सेस। तो आपको बस इसमें क्लिक कर देना होगा। कर देने के बाद डिस्प्ले ओवर अदर ऐप्स पे जाना होगा और जाने के बाद आपको यहाँ पे थोड़ा टाइम रुकना होगा और बबल चार्ट करके लिखा रहेगा तो इसमें आपको क्लिक करना होगा और यहाँ पे इसको बस ऑन कर देना होगा।
उसके बाद सेम प्रोसेस से आपको यहाँ पे भी नोटिफिकेशन एक्सेस इसको भी यहाँ से ऑन कर देना होगा, ठीक है। उसके बाद आपको बैक कर देना है, फिर से बैक कर देना होगा, दोनों ऑन हो जाएगा। उसके बाद आपको डन कर देना होगा, बस इतना ही आपका काम है। उसके बाद टैप हेयर का ऑप्शन देख पा रहे हो, बस आपको टैप हेयर बैक पर क्लिक करना होगा। उसके बाद मिनिमाइज कर लेना होगा, फिर हे देयर का ऑप्शन आएगा। उसके बाद उसके बाद से देखो अभी मैं दिखाता हूँ, जैसे मैं whatsapp पे जाता हूँ और मैं whatsapp पे जाने के बाद जैसे ये मेरे गर्लफ्रेंड के फ़ोन है और मेरा फ़ोन है, मेरे गर्लफ्रेंड के फ़ोन में मेरा नंबर को जान करके सेव किया है और मेरा लास्ट सीन दिखा रहा है, लास्ट सीन टुडे ग्यारह बजकर ट्वेंटी फाइव ए एम, जो कि अभी टाइम हो रहा है ग्यारह बजकर ट्वेंटी सिक्स, अभी लास्ट सीन दिखा रहा है एक मिनट पहले। तो मैं क्या करता हूँ, मेरी गर्लफ्रेंड के फ़ोन से मैं हाई लिखता हूँ, फिर लिखता हूँ मिस यू, बस यूँ ही लिख दिया। जैसे मैसेज को लिखा, लिख देने के बाद मैं whatsapp ओपन नहीं करूंगा, यहाँ पे जो कोई भी मैसेज करेगा यहाँ पे आ जाएगा ये ऐप में। और जैसे आएगा यहाँ पे क्या मैसेज आया है, किसने मैसेज किया, यहाँ पे देख सकते हो, जो कि जान ने मुझे मैसेज किया, क्या हाई मिस यू. मैं यहाँ पे उस मैसेज का रिप्लाई कर देता हूँ मिस यू टू. ये देखो मैं मैसेज का रिप्लाई कर दिया। रिप्लाई कर देने के बाद यहाँ पे मैसेज आ गया, मैसेज ये ब्लू टिक हो गया, लेकिन अभी भी मेरा जो लास्ट सीन है देखो पुराना लास्ट सीन दिखा रहा है, जो कि मैं ऑनलाइन में हूँ, लेकिन वो लास्ट सीन पुराना दिखा रहा है, लास्ट सीन बिल्कुल ऑफ दिखा रहा है, लास्ट सीन दिखा ही नहीं रहा है। और यही नहीं, आप यहाँ पे जिसके साथ भी बात करोगे ना उसको लगेगा कि आप ऑनलाइन नहीं हो, whatsapp से बाहर हो चुके हो। तो इस तरह से तो ये, ये जो ऐप है ना काफ़ी इंटरेस्टिंग ऐप है। इस ऐप के थ्रू आप बिना whatsapp पे जाए, बिना ऑनलाइन दिखाए आप whatsapp में सबका मैसेज रिप्लाई कर सकते हो।
तो दोस्तों जैसे कि अभी मैंने आपको लाइव टू लाइव दिखाया, बिल्कुल इसी तरह से आप भी आपके फोन में whatsapp में online hote huye bhi दूसरे को इसी तरह से offline दिखा सकते हो। तो ये जो ऐप है इसे आपका लिंक दोस्तों मैं वीडियो के डिस्क्रिप्शन में दे दिया, आप वहां से इंस्टॉल कर सकते हो। तो दोस्तों agar apko ye video pasand aaya, video से थोड़ा भी हेल्पफुल लगा तो वीडियो को लाइक कर देना और चैनल को सब्सक्राइब करके उसके साथ जो बेल है ना वो ऑल बेल पे दबा के जरूर रख देना। तो दोस्तों आज के लिए इतना ही, फिर मिलेंगे दोस्तों आपसे अगले दिन अगले वीडियो में। तब तक के लिए दोस्तों खुश रहो, जय हिंद।